लेसन नंबर 27, इसमें हम स्टडी करेंगे concurrency, concurrency of three straight lines. इसको पहले भी हम एक लेसन में कर चुके हैं, लेकिन दोबारा से इसको रिवाइज करते हैं। अच्छा, condition of concurrency of three straight lines हैं। ये देखिए हमारे पास तीन नॉन पैरेलल लाइंस हैं। एल वन है A one X plus B one Y plus C one equal to zero, L two है A two X plus B two Y plus C two equal to zero, L three है A three X plus B three Y plus C three equal to zero. और concurrent if and only if, अगर ये डिटर्मिनेंट जो है, ये जो डिटर्मिनेंट है ये कोफिशिएंट्स ऑफ है मैट्रिक्स है, determinant of coefficients of है मैट्रिक्स कहलाता है ये, determinant of matrix of coefficients है ये। तो इसके अंदर देखें एक्सरसाइज है 4.4, क्वेश्चन नंबर 6 है, show that the lines four x minus three y minus eight equal to zero, three x minus four y minus six equal to zero, x minus y minus two equal to zero are concurrent and the third line bisects the angle formed by first two lines. अच्छा, अब जो सिचुएशन है वो इस तरह से है कि इन सब के हम स्लोप्स निकालेंगे, फिर एंगल निकाल लेते हैं। अच्छा, इसका जो सोल्यूशन है वो इस तरह से है, लिखें ज़रा इसको, four x minus three y minus eight equal to zero, equation number 1 कह दें इसको, three x minus four y minus six equal to zero, equation number 2 कह दें, x minus y minus two equal to zero, equation number 3 कह दें। अच्छा, इसके अंदर स्टेप 1 क्या होगा, पहले तो करते हैं स्टेप 1, हम प्रूफ करेंगे concurrency. We have to prove that all lines are concurrent. So इसके लिए होगा कि डिटर्मिनेंट क्या होना चाहिए, ज़ीरो होना चाहिए। डिटर्मिनेंट ज़ीरो होने का मतलब ये हुआ कि 4 3 1 पहले कॉलम में आएगा 4 3 1, दूसरे कॉलम में आएगा माइनस थ्री माइनस फोर माइनस वन, तीसरे कॉलम में आएगा माइनस एट माइनस सिक्स माइनस टू, इसको ज़ीरो होना पड़ेगा। तो चेक कर लेते हैं ये ज़ीरो आ रहा है या नहीं आ रहा, हल कर लेते हैं इसको। हम पहले हल कर चुके हैं इसके बहुत सारे क्वेश्चन, तो इसको भी हल कर लेते हैं। एट माइनस सिक्स आ जाएगा, प्लस थ्री आएगा, तो माइनस सिक्स प्लस सिक्स हो जाएगा, माइनस एट है तो माइनस थ्री प्लस फोर हो जाएगा। This implies four into two, three into zero minus eight, अच्छा ये वन आ जाएगा, equals to zero. Four into two, three into zero, eight into one, तो ये आ जाएगा एट प्लस ज़ीरो माइनस एट। अच्छा इसका ये है कि वाकई ही ये ज़ीरो आ गया, ये ज़ीरो हो गया, इसका आंसर ज़ीरो आ गया। तो this implies lines are concurrent, lines जो हैं वो कंकरेंट हैं। अब हम करेंगे स्टेप नंबर टू। ये स्टेप वन था, ये स्टेप नंबर टू होगा। इसमें एंगल निकालेंगे। अच्छा एम वन जो है वो देखें, एम वन जो होगा minus coefficient of x over coefficient of y होना चाहिए, तो minus four over minus three होगा, minus time of four by minus three, तो एम वन की वैल्यू आ जाएगी फोर बाई थ्री। अच्छा एम टू की वैल्यू क्या आनी चाहिए, minus three over minus four, तो minus three over minus four, तो जो एम टू की वैल्यू आएगी वो आएगी three by four. M three की वैल्यू क्या आएगी, minus, minus time of one over minus one, M three की वैल्यू वन आ जाएगी। माइनस यानी कि ये फोर बाई थ्री आएगा पहला, दूसरा थ्री बाई फोर आएगा, तीसरा वन आएगा, minus coefficient of x over coefficient of y. तो ये आ गए हमारे पास स्लोप्स आ गए। अब let theta one is एंगल बिटवीन, अच्छा थर्ड लाइन जो है वो कर रही है बाइसेक्शन कर रही है इन दोनों एंगल्स की, यानी कि मतलब ये हुआ कि अगर इसका और इसका एंगल निकाल लिया जाए उसको थीटा वन कह दिया जाए, इसका और इसका एंगल निकाला जाए उसको थीटा टू कहा जाए, अगर वो दोनों इक्वल आ गए तो मतलब ये हुआ कि हम काम ठीक कर रहे हैं। ये देखें इस तरह से है, ये लाइन है एल वन, ये लाइन है एल टू और तीसरी लाइन है जो कि है एल थ्री। अब एल वन और एल थ्री के दरमियान में जो एंगल है वो है थीटा वन, एल टू और एल थ्री के दरमियान में जो एंगल है वो है थीटा टू। अगर थीटा वन इक्वल आ गया थीटा टू के, समझ लें कि हम, हमने प्रूव कर दिया कि वाकई ही ये लाइन थ्री जो है बाइसेक्शन कर रही है इस पूरे एंगल की जो एल वन और एल टू के दरमियान में है। तो हमने बार बार प्रूव करना है थीटा वन और थीटा टू जो है। ये बड़ा सिंपल है। Let theta one is angle between L one and L three, theta two is angle between L two and L three. ये बात हमें माइंड में रखनी है। We have to prove that theta one is equal to theta two, तब बाइसेक्शन होगी। तो अब फॉर थीटा वन, थीटा वन जो है देखें, थीटा वन जो है वो एल वन से एल थ्री पे जाना है हमने, एल वन से एल थ्री पे जाना है, तो जो फार्मूला होगा इसका वो ये होगा M three minus M one, one plus M three M one हो जाएगा। तो कर दें इसमें फार्मूला पुट कर दें, तो इसमें इस तरह करेंगे tan theta M three, M three आएगा वन, वन माइनस एम वन आएगा four by three over one plus one into four by three. This implies टेन थीटा वन है ये। थ्री माइनस फोर सॉल्व करेंगे जब इसको तो three minus four over three minus one over three ऊपर आ जाएगा और नीचे क्या आएगा, थ्री सेवन बाई थ्री नीचे आ जाएगा, ऊपर आएगा माइनस वन बाई थ्री और नीचे आएगा seven by three. Three three से कट जाएगा तो टेन थीटा वन आएगा minus one over seven. Also theta two, theta two जो है वो एल टू से एल थ्री के ऊपर है, तो इसका जो फार्मूला होगा ऊपर क्या होगा, tan theta two M three M two one plus M three M two हो जाएगा। टेन थीटा टू ये आएगा one minus three by four over one plus one into three by four. ऊपर का आंसर क्या आएगा, फोर माइनस थ्री यानी कि ऊपर आएगा वन ओवर फोर, नीचे आएगा seven over four. This implies tan theta two four minus three over four यानी कि वन ओवर फोर और नीचे one over seven over seven over four, ये कैंसिल हो जाएगा, वन ओवर सेवन आ जाएगा। इसको ये देखें टेन थीटा वन है और ये टेन थीटा टू है। नाउ टेन थीटा वन का मॉड लें, यहाँ भी मॉड लेंगे तो इसकी जो एब्सोल्यूट वैल्यू आ गई वो आ गई one over seven. Also tan theta two का मॉड लें, इसका भी मॉड लेंगे तो यहाँ से टेन थीटा टू की जो वैल्यू आ गई वो आ गई वन ओवर सेवन। आप देख रहे हैं कि दोनों जो वैल्यूज़ हैं This implies tan theta 1 is equal to tan theta 2, so theta 1 is equal to theta 2 proved. इसको हमने प्रूव कर लिया। ये बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था। इसमें हमें तीन स्ट्रेट लाइंस गिवन थी। एक को हमने पहली को कह दिया एल वन, दूसरी कह दिया एल टू, तीसरी कह दिया एल थ्री। स्टेप वन के अंदर हमने ये चेक किया कि तीनों लाइंस जो हैं वो कंकरेंट हैं, डिटर्मिनेंट की वैल्यू जीरो आ गई। पर स्टेप टू के अंदर हमने ये किया कि इनके स्लोप्स को कैलकुलेट कर लिया। उसके बाद फिर हमने ये देखा कि थीटा वन और थीटा टू कहाँ कहाँ बन रहे हैं। तो थीटा वन जो था वो था from L one to L three और थीटा टू था from L two to L three. हमने थीटा वन कैलकुलेट किया, उसकी वैल्यू को इन्वर्स नहीं लिया, टेन थीटा वन में रखा, उसकी वैल्यू आ गई, और टेन थीटा टू को रखा, उसकी वैल्यू भी आ गई। हमने उसका मॉड ले लिया, एब्सोल्यूट वैल्यू ले ली, क्योंकि हमें न्यूमेरिकल मेजरमेंट जब चाहिए होती है तो हम, हमारा एफर्ट होती है कि एंगल जो है वो पॉजिटिव ही आए, उसका आंसर पॉजिटिव आए। तो दोनों की वैल्यू सेम आ गई। इसका अल्टीमेट मतलब ही हुआ थीटा वन इक्वल हो गया थीटा टू के, और रिजल्ट है प्रूव हो गया। Thank you.